नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रागैतिहासिक स्थल मालवा संस्कृति का प्रारूप स्थल है। ठीक है, हमें बताना है कि मालवा संस्कृति का प्रारूप स्थल कौन सा स्थल है। Option A Ahar, option B Kaytha, option C Nabda Toli और ऑप्शन डी जोरबे। तो इसका जो सही आंसर है वह है नवदा टोली। ठीक है, तो नवदा टोली जो प्रागैतिहासिक प्रागैतिहासिक स्थल है यह मालवा संस्कृति का सबसे पहले तो इसका प्रारूप स्थल है। अगर हम बात करें इस नावदा टोली स्थल की, तो इस नावदा टोली का जो उत्खनन है सबसे पहले कराया था एच डी सांकल्या ने। ठीक है, यह आपको याद रखना है कि नवदा टोली का जो उत्खनन है ये करवाया था एच डी सांकल्या ने। यह जो स्थल है यह madhya pradesh में स्थित है, इंदौर के पास। ठीक है, तो यह भी आपको याद रखना है जो नवदा टोली प्रागैतिहासिक स्थल है यह madhya pradesh में स्थित है। सबसे पहले एच डी सांकल्या ने इसका उत्खनन कराया था और इसका उत्खनन हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में। तो यह डेट भी आप याद रख लीजिए। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में इसका उत्खनन हुआ था, एच डी सांकल्या ने कराया था और madhya pradesh में यह स्थल स्थित है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है कि मैन मेक्स हिमसेल्फ। ठीक है, मैन मेक्स हिमसेल्फ यह किस पुरातत्वविद की रचना है। ठीक है, हमें बताना है कि मैन मेक्स हिमसेल्फ किसकी रचना है। Option A Alexander Cunningham, option B Gordon Childe, option C H D Sankalia और ऑप्शन डी डी पी अग्रवाल। तो इसका जो सही आंसर है वह है गार्डन चाइल्ड। ठीक है, तो मैन मेक्स हिमसेल्फ यह जो रचना है यह है गार्डन चाइल्ड की। ठीक है, अगर हम गार्डन चाइल्ड की बात करें तो जो गार्डन चाइल्ड थे इन्होंने जो नवपाषाणिक उपकरण हैं उन उपकरणों को जो मानव के जीवन में क्रांति हुई थी उसे उन्होंने बोला था कि नियोलिथिक रिवोल्यूशन की संज्ञा दी थी गार्डन चाइल्ड चाइल्ड ने। किसको दी थी? जो नवपाषाणिक उपकरण थे। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। और मैन मेक्स हिमसेल्फ यह जो पुस्तक है इसको भी याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि प्लीस्टोसीन युग निम्नलिखित में से किस युग का समानार्थी है। ठीक है, प्लीस्टोसीन युग को हमें बताना है कि किस युग के समानार्थी है। ऑप्शन ए हिमयुग का, ऑप्शन बी हिमविहीन युग का, ऑप्शन सी लौह युग का और ऑप्शन डी लौह विहीन युग का।
तो इसका जो सही आंसर है वह हिम युग का। ठीक है, तो प्लीस्टोसीन युग है जो युग संबंधित है उसे हम बोलते हैं हिम युग। ठीक है, तो इसका सीधा सीधा संबंध है हिम युग से, और इसी को एक नाम से और जाना जाता है, वह नाम है पुरानूतन युग। ठीक है, तो इसको पुरानूतन युग के नाम से भी जानते हैं। तो यह भी आपको याद रखना है, जो प्लीस्टोसीन युग है इसको पुरानूतन युग के नाम से जानते हैं। और जो हिम विहीन युग होता है इसको जाना जाता है होलोसीन के नाम से। ठीक है, तो यह भी आपको याद रख लेना है। आगे बढ़ेंगे कि चार्ल्स डार्विन कहाँ के निवासी थे। ठीक है, तो हमें बताना है कि जो चार्ल्स डार्विन थे ये कहाँ के निवासी थे। Option A America, option B France, option C Germany और ऑप्शन डी इंग्लैंड। तो इसका जो सही आंसर है वह है इंग्लैंड। ठीक है, तो जो चार्ल्स डार्विन थे यह इंग्लैंड के निवासी थे। अगर हम बात करें चार्ल्स डार्विन के बारे में तो प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत ये दिया है चार्ल्स डार्विन ने। इसके अलावा चार्ल्स डार्विन के नाम से एक जहाज और फेमस है, उस जहाज का नाम है बीगल। ये भी पूछ लिया जाता है कि चार्ल्स डार्विन ने जिस जहाज में यात्रा की उस जहाज का नाम क्या है, तो उस जहाज का नाम है बीगल। और इनकी एक पुस्तक है दी डिसेंट ऑफ मैन, वो भी चार्ल्स डार्विन ने लिखी है। और एक पुस्तक और है इनकी the origin of species by means of natural selection, या जिसको नेचुरल सिलेक्शन अकेला बोला जाता है, वो भी चार्ल्स डार्विन ने लिखी है। और यह थे इंग्लैंड के निवासी। आगे बढ़ेंगे कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है। ठीक है, हल से जोते गए खेत का साक्ष्य ये हमें बताना है कि जो हल से जोते गए खेत का साक्ष्य है यह कहाँ से मिला है। Option A Ropar, option B Lothal, option C Kalibangan और ऑप्शन डी अणावली। तो इसका जो सही आंसर है वह है कालीबंगा। ठीक है, कालीबंगा से मिले हैं हल से जोते गए खेत। और जो कालीबंगा जो स्थल है यह राजस्थान राज्य में स्थित है। और यहाँ से हल के जोते गए खेत तो मिले ही हैं, लेकिन यहाँ से हवन कुंड मिला है, बलि प्रथा के साक्ष्य भी मिले हैं और अलंकृत ईंटें भी यहीं से मिली हैं। तो यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है। ठीक है, मोहनजोदड़ो के बारे में बताना है कि ये कहाँ स्थित है। Option A Punjab, option B Sindh, option C Gujarat और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो इसका जो सही आंसर है वह है सिंध। ठीक है, तो यह सिंध प्रांत में मोहनजोदड़ो स्थित है। अगर हम मोहनजोदड़ो की बात करें तो यह सिंध, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, ठीक है, तो पाकिस्तान में स्थित है और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। और यहाँ से जो मोहनजोदड़ो है, है यहाँ से एक बहुत बड़ा एक बृहत स्नानागार मिला है। ठीक है, यह आपको याद रखना है। और मोहनजोदड़ो को मुर्दों का टीला या मृतकों का टीला के नाम से भी जानते हैं, या इसको नखलिस्तान भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नखलिस्तान, ठीक है। और यहाँ पर नेत्र मुद्रा वाली स्त्री की एक कांस्य मूर्ति भी मिली है। तो मोहनजोदड़ो के बारे में यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है। ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी स्वर्ण, ऑप्शन सी चांदी और ऑप्शन डी लोहा। तो जो लोहा धातु है इसकी अभी तक हड़प्पा कालीन स्थलों से प्राप्ति नहीं हुई है। अगर हम भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो भारत में लौह युग का जो प्रारंभ हुआ वह उत्तर वैदिक काल से माना जाता है। आगे बढ़ेंगे कि किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं, ठीक है। ऑप्शन ए शेर, ऑप्शन बी घोड़ा, ऑप्शन सी गाय और ऑप्शन डी हाथी। तो इसका जो सही आंसर है वह है शेर, ठीक है। तो शेर के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से नहीं मिले हैं, जबकि घोड़ा, गाय, हाथी और इसके अलावा हम बात करें तो हिरण और भेड़ और गेंडा, ये सब तो हमें अवशेष मिले हैं, लेकिन शेर के यहाँ पर कोई भी अवशेष नहीं मिले। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है। Option A Chanhudaro, option B Kot Diji, option C Sohgaura और ऑप्शन डी देसलपुर। तो इसका जो सही आंसर है वह है सोहगौरा, ठीक है। तो सोहगौरा जो है वह हड़प्पा स्थल नहीं है, यह उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित एक स्थल है और यहाँ से चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के समय के अभिलेख पाए गए हैं। और अगर हम बात करें सोहगौरा अभिलेख की, तो सोहगौरा अभिलेख में सूखे से पीड़ित प्रजा को राहत देने की बात की गई थी। तो सोहगौरा इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि यह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल का अभिलेख है और सूखे, जब सूखा वहां पड़ा होगा तो वह उस सूखे से पीड़ित प्रजा को कुछ मुआवजा दिया गया होगा या राहत दी गई होगी, तो उसका अभिलेख यह माना जाता है सोहगौरा। आगे बढ़ेंगे कि हड़प्पा के समय का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है। Option A Kunal, option B Rakhigarhi, option C Daimabad, option D Banawali. तो इसका जो सही आंसर है वह है दाइमाबाद, ठीक है। तो हड़प्पा के समय का जो तांबे का रथ है यह मिला है दाइमाबाद से। अगर हम बात करें दाइमाबाद की तो यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, ठीक है। पूछ लिया जाता है कि जो दाइमाबाद स्थल है यह कहाँ पर स्थित है, तो दाइमाबाद स्थल है महाराष्ट्र राज्य में स्थित। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।